नमस्कार आप देख रहे हैं लाइव टाइम सीवी और आपके साथ मैं हूँ विशाल शांडिल ले मेरे सहय होगी वीडियो जनलेस्ट शेवम शर्मार असिस्टेंट राइव परडूसर विशाल सुजी उना के पुलिस लाइन्स ग्राउंड जलेडा से आपके साथ एक पर फिर लाइव जुड़े हैं जहां इस वक्त टी टॉन्टी ओपन टॉर्नमेंट का सूपर बारा का एक और मुकाबला कुरियाला और बेहर जस्वां के बीच खेला जा रहा है और कुरियाला ने पहले पास यहां पर जा पहुंचा है और इस ओबर के बाद हैं यहां पर पांच ओवर्ज बचेंगे निश्रूप से यहां पर रन नगती बढ़ानी होगी बेहर जस्वां को तो दोनों ही एंड से कुरियाला के चरफ से लेफटी स्पिनर्स को अटैक पर रखा गया है और दोनों ही स्पिनर्स ने विकेट्स चटकाए हैं अपने टीम के लिए और यह दिखिए हलकी हातों से खेला स्क्वेर और दो विकेट्स कोई आपती नहीं कुरियाला को अगर सिंगल यहां पर जाते हैं जरूर यहां पर जाहेंगे कि कोई बड़ा शॉट नहीं लगने पाए तो गेंद बाजी आकड़ में परवर्तन करने का यहां पर कुरियाला के तरफ से संकीत दिया गया है पर जाते हैं तो तो तेरा ओवर के बाद एक 80 रन पर जा पहुंचा है स्कूर बेहड जस्वां का च्छे विकट्स यहां पर डाउन हो चुके हैं रिशी शर्मा हमार सा जुड़े हैं येश पुरेवाल आपका भी स्वागत और ये उठा के खिला था मिडाउन के दिशा में सिंगल जरूर में जाएगा दूसरे को भागने की सुच रहे हैं लेकिन फील्डर बहुत ही चुस्त और मुस्ताइद कुरियाला के टीम के पांच ओबर का खेल यहां पर शेश है और अब जीत के लिए 49 रन इस एक रन के बाद 48 रन के जरूरत रहेगी बेहर जस्मा को अंदर आती हुई गेंद तो इस बल्ले बास नहीं अभी छक्का जड़ा था पिछले ओबर में जिसके बाद अब टार्गेट किया जा रहा है कि इन्हें बल्ले की बजाए इनके पैड़ों पर गेंद मारी जाए ताकि इनको चांस जादा नहीं मिल पाए कि स्ट्रीम को दूरूर शेय कीजिएगा किसी भी खिराड़ी के पास मौका नहीं चार रंज कावर्ष की दिशा में 85 पर चा पहुंचा है बेहर जस्वा का स्कूर इस चौके के साथ 45 रनों की रहेगी दरकार चार विकेट्स हाथ में और कुरियाला जरूर यहां चाहेंगे कि विकेट्स चटकाए जाएं ताकि बेहर जस्वा को बैक फुट पर धकिला जाए फिल्ड के सिजावट स्कूर लेक के खिलाड़ी को बाउंड रिलाइन पर रखा गया है थर्ड मैन पर एक खिलाड़ी है और यह बोल्ड साथ में विकेट का फतन होते हुए बेहर जस्वा का बिल्कुल मिडल स्टम को हिट किया पचासी रन अच्छे विकेट के नुकसान पर साथ विकेट के नुकसान पर माफ केज़ेगा 86-86 रन तो 26 गेंदों में 44 रन चाहिए होंगे तीन विकेट हाथ में हैं बेहर जस्वा के असंभव नहीं लेकिन मुश्किल जरूर तो बल्लेवाज अगले उमेश बेहर जस्वा के लिए बल्लेवाजी करने के लिए मैदान में उत रहे हैं कि लिए धड़ प्रफ़ झाल, कि बत्तषपशम नचर राल चाहिए ह। ग्यान मझेए कि अज़िए नहीं बलेवाज जरूर चाहेंगे हेट करना इने और आठवें विकेट का पतन कुरियाला जरूर यहां से चाहेगा 26 गेंद 44 रन तो आस्किंग रेट अब यहां करीब करीब 10 रन्स प्रती ओवर के आस पास आते हुए इसके बाद चार ओवर्ज बचेंगे एक गेंद 64 ओवर्ज की अठर ओवर्ज का यह मैच आपको बता दें मैच देरी से शुरू होने के चलते चार ओवर्ज की कटाती की गई दोनों ही टीम्स की पारी के दो दो ओवर्ज कम किये गए ओहो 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 शांदार गेंद कट करना चाहते थे उमेश लेकिन रफ़तार अच्छी खासी तो चार ओवर्ज और चवालिस रन यहां से चाहिए होंगे ग्यारा रन प्रती ओवर्ज की रफ़तार यहां से रखनी होगी ताकि मैच को अपनी तरफ लेकर जा सके बेहर जस्वाँ आपको बता दाएं कि कुरियाला की वही टीम है जैसने उना पुलिस 11 को इसी ग्राउंड में लीग राउंड में मात देकर सूपर 12 में जगा बनाई थी और आज सूपर 12 में भी बेहर मजबूत परिस्टी में यहाँ पर कुरियाला की टीम स्पिनर को अटाक पर लाया गया है एक बार फिर डॉमिनेट करना जाएंगे लेफ्ट आम स्पिनर राइट हैंड़ बेट्समेंड के सामने आसान नहीं बनता है खेलना और उन्हीं सभी चीजों को इस्तेमाल करते हुए कुरियाला के कैपटन सुनील नेंबर 10 की जर्सी में पॉइंट की दिशामें फेल्डिंग पर रहा है तो फेल्ड की सेजाबट कुछ इस तरह से है लॉग आफ पर खिलाडी बाउंडरी लाइन पर लॉग ऑन पर खिलाडी बाउंडरी लाइन पर है मिड़ विकेट एरिया को बाउंडरी पर रखा है स्क्वेर लेग को बाउंडरी पर रखा है और ये शानदार शॉट छे रंज असानी से पढ़ लिया था गेंद को और गेंदवाज के सिर के उपर से उठा कर मारा ओह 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 नजाकत भरा ये डिफेंस है 38 रंज चाहिए 22 गेंद शेश एक छक्का लगने के बाद और ये नहीं पहुँच पाई नरेश गेंद तक उमेश अभी आए हैं दो ही गेंद खेले हैं पिछले ओवर में कीपर भी बीट बैट्समैन भी बीट लोर ब्राउंस एक रंज का जरूर इजाफा होगा बेट जस्वा के स्कोर में नितिश शर्मा मासा जुड़े हैं मेरे स्वायोगी धन्यवाद नितिश लॉंग ओन एरिया में सिंगल जरूर मिल जाएगा यहां से तो कहीं न कहीं एक छक्का जो अभी यहां लगा है जरूर चाहेंगे कि वो समय करनों को और यह बोल्ड हो गए नहीं पड़ पाए ओवर की समापती इसी के साथ आठर ने रिशोवर से आए और एक विकेट भी यहां पर बेहर जस्वा को नुक्सान होगा अठर में विकेट का पतन होते हुए आठर विकेट गिर चुके हैं तो 15 ओवर 95 रन तीन ओवर यहां पर शेश और यहां से अब 35 रन अठरा गेंद में चाहिए होगे किसी को शायद वो मुकाबला याद होगा बंगलदेश और भारत के बीच कुछ इसी तरह के समीकरन तीन ओवर में कुछ इसी तरह का स्कोर चाहिए था जब दिनिश कार्थिक ने वो आतिशी पारी खेल कर फाइनल में जीत दिलाई था तो कुछ इसी तरह से बेहट जस्वा को भी यहां उमीद अपने बल्लेबादों से तो यह तीन ओवर बेहट कुछ रहने वाले हैं कुरियाला और बेहट जस्वा के बीच इस मुकाबले में 35 रन 18 गेंद में चाहिए दो विकट मातर शेश हैं अब और यह उठा दिया है हवा में लांग आफ के ऊपर से छे रन्ज तो कुछ इसी तरह से पारी खेल नहीं होगी बेहट जस्वा के बल्लेवादों को एक सो एक इसी एक छक्के के साथ स्कोर भी सो के पार 17 गेंद 29 रन तो चुवियो बिल्ली का खेल ये लगातार जारी है रनों और शेश रहती गेंदों के बीच में ओहो बेहर शांदार बाउंस देख लिया था पहले ही कि मारने का प्रियास करेंगे शाट बॉल दे दिया एक और बॉल वाइड का इशारा अंपायर का 28 रन 16 गेंद में हर एक डॉट बॉल से जरूर प्रेशर क्रेट होता है बल्ले बाज पर जब इस तरह की परिस्ति हो करो या मरो की परिस्ति और यह नॉमा विकट तो सिद्धु मुस्य वाला के ट्रेड मार्क में सेलिबरेट करते होई केंद बाज नॉमे विकट का पतन यहां पर हो चुका है पंदरा बॉल्स शेश रहेंगे यहां से और रन 28 चाहिए होंगे जीत के लिए अंतिम बल्लेवाज ग्रीज पर उतर रहे हैं और कुरियाला यहां से चाहेगा कि इस विकट के चटका कर बैच को 27 रनों से अपने नाम करें जबकि बेहर जस्पा के बल्लेवाजों के मन में जरूर यह बात रहेगी कि ओवर्ज पूरे खेले जाएं नए बल्लेवाजर रोहित बल्लेवाजी करने के लिए उतर रहे हैं तो आखरी जोड़ी रोहित और उमेश की यहां पर बल्लेवाजी के लिए बची है जी भी जोड़ा है आखरागा तेट जोड़ी खापने की आखरागा थापने के लिए क्रीज तो सोट आखरी विकेट 15 ओवर 28 रन ये एक्वेशन अब बेहड जस्वा के सामने इस मैदान पर शांदार शाट मिड़ाफ के उपर से उठा कर मारा है चार रन्स मिलेगे पहली ही गेंद फेस की है रोहित ने जरूर अपने चाके को सलिब्रेट करते हुए और सलिब्रेशन यही खेल भावना रहती है कीपर ने भी उनके इस चाके को सराहा और बल्यवास की सलिब्रेशन से कुछ ठाके यहां पर गूंचते हुए मैदान में अपने और अट यहीं अबाट पर गूंचते हुए एक ता चोधरी सुरेश गुपता अमरे सा जुड़े हैं स्वागत आपका भी तो जान फूग दी रोही ते इस मैदान में आकर इस मैच में बेहट जस्वा के लिए और ये इसके साथ ही मैच अपने नाम क्या कुरियाला ने 23 रोनों से अपने नाम इस मैच को कुरियाला ने किया लीग में पुलिस को हराया था और सूपर 12 के इस मुकाबले में सुनिल शर्मा के लड़कों ने बेहट जस्वा को 23 रोनों से मात दे कर अपने विज़ अभियान को जारी रखा है लाइव टाइमस टीवी के लिए उना से वीडियो जनलेस्टर शेप अंशर्मा सेस्टिन इटर लाइब पूदूसर विशाल सूजी के साथ विशाल शांडेले